अस्सलाम good morning everyone, welcome to my channel the pure love stories. तो कैसे हैं आप सब? होप आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी बढ़िया हूँ, बोले तो मस्त। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी Ehsaas Pyar Ki episode 90। प्रीवियस पार्ट में नहीं बोलूँगी, सीधा स्टोरी से शुरू करते हैं। जो ruhi है वो पूजा और आहाना को लेके एक साइड पे जाती है जहाँ पे ऑलरेडी कुछ शूट वगैरह थी पूजा की। पूजा रेडी होती है, फिर उसके कुछ टेक वगैरह लिए जाते हैं, प्रमोशन के लिए कुछ चाहिए होती है, तो वहाँ पे करीब दो ढाई घंटे बीत जाते हैं। इधर जो शिवानी है वो मिश्का को लेके एक साइड पे एक घर पे जाती है और डोरिंग बेल जो है वो बजाती है। कुछ देर बाद एकदम से डोर ओपन ओपन होती है और वहाँ से एक बूढ़ी औरत एकदम से देखती है। वो देखती है शिवानी को और वो एकदम से बोलती है कि अरे शिवानी बेटा, तो तुम इतनी दिन बाद कहाँ से आई हो, कैसे हो? तभी शिवानी जो है वो एकदम से उनके पैर छूती है और हक करती है और बोलती है कि कैसी हो मासी जी, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। तभी वो बूढ़ी बोलती है कि अरे कैसी हूँ, बस चल रही है ज़िंदगी, पता नहीं कब तक चलेगी। तभी जो शिवानी है वो बोलती है कि ऐसे कैसे मासी, ऐसे ना बोलो। तो ये लोग अंदर जाते हैं, अंदर जाके बैठती है। बैठ के जो शिवानी है वो इधर उधर देख रही थी और एकदम से बोलती कि आ, मासी जी वो नेहा कहाँ है? तभी एकदम से जो बूढ़ी है वो बोलती कि अरे वो ऊपर के कमरे में है, अपने कमरे में, मैं बुलाऊं क्या कि तुम आई हो? तभी एकदम से शिवानी बोलती कि नहीं मत बुलाइए, उसे खुद पता चल जाएगी। तो जो मिश्का है वो कुछ समझ नहीं पा रही थी, वो बस एक टक देख रही थी शिवानी को कि वो यहाँ पे कि यार उसको यहाँ पे क्यों लेके आई है, ये सारी चीज़ सोच रही थी। और शिवानी कुछ बातें वगैरह कर रही थी। करीब दस मिनट बाद एकदम से ऊपर की सीढ़ियों से जो है चलती हुई एक लड़की आती है और आके वो एकदम से मिश्का की सॉरी जो शिवानी के सामने खड़ी हो जाती है और एकदम से बोलती कि शिवू। जैसे ही शिवानी उस लड़की को देखती है वो खड़ी हो जाती है और एकदम से बोलती कि नहीं हूँ। फिर जो है वो लड़की एकदम से जो शिवानी को टाइटली हक कर लेती है और बोलती कि फाइनली तुम आ ही गई, हाँ आ ही गई मेरे पास। तभी जो शिवानी है वो बोलती कि रिलैक्स रिलैक्स, इतनी सेंटी होने की कोई बात नहीं है, तुम्हें किसी से मिलवानी थी। तो जैसे ही ये बोलती है तो नेहा जो है वो थोड़ी सी पीछे हो जाती है, वो शिवानी की तरफ एक टक देखती है। वो देख के उसकी फेस थोड़ी सी वो डल सी हो जाती है और बोलती है अच्छा मिलवाने आ लाई हो, इसका मतलब जो मैं समझ रही हूँ क्या वो है।
तभी शिवानी चुप हो जाती है। तो मिश्का को कुछ समझ ही नहीं आ रही थी कि यार ये यहाँ पे क्यों लेके आई है, ये बूढ़ी कौन है, ये लड़की कौन है, यार क्या मसला है, कुछ समझ नहीं आ रही है। तभी शिवानी जो है वो एकदम से मिश्का की तरफ़ दिखती है और मिश्का को बोलती है कि मिश्का मिश्का एकदम से शिवानी की तरफ़ देखते हुए बोलती कि हाँ वो बोलो। तभी वो बोलती कि मीट माय फ्रेंड नेहा। तभी जैसे ये बोलती तो मिश्का खड़ी होती है और उसके साथ एकदम से हैंडशेक करने के लिए आगे करती है अपने हाथ को। तो जो लड़की है ना, उसके साथ वो हाथ नहीं मिलाती है, वो एकदम से हाथ जोड़ लेता है, जैसे कि हम होते हैं ना, जय प्रणाम बोलते हैं या वैसे ही। तो मिश्का भी एकदम से बोलती है हाँ ठीक ठीक है। तभी जो है, जो मिश्का है वो नेहा की तरफ़ देखते और बोलती कि नेहा, जो नेहा है वो एकदम से मिश्का की सॉरी जो शिवानी है उसको देख के बोलती कि हाँ वो बोलो। तभी वो बोलती कि ये मेरी दोस्त है। जैसे दोस्त बोलती है इस बार मिश्का थोड़ी घूर के देखती है शिवानी को और बोलती कि इसने दोस्त बोली, मतलब सबको तो गर्लफ्रेंड बोल के फिरती है, आज दोस्त बोली। और उधर नेहा जो है वो एकदम से देखती है और उस एकदम से वो एक अलग सी स्माइल पास करती है और बोलती है अच्छा मिलवाने लाई हो और दोस्त बोल के मिलवा रही हो, दिस इज़ नॉट गुड. तुम्हें जान तुम जानती हो ना तुम मुझसे झूठ नहीं बोल सकती, हम्म तो सच बोल दो ना, क्या प्रॉब्लम है। तभी मिश जो शिवानी है वो बोलती कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं, दोस्त है। तभी वो बोलती कि नहीं तुम कुछ और बोल रही हो, तुम्हारी आँखें कुछ और बोल रही है, तुम्हारी लफ्ज़ तुम्हारी बातों की साथ नहीं दे रही है। शिवानी इतनी तो पता ही है तुमको मेरे बारे में कि तुम मुझसे कभी झूठ बोल नहीं सकती, चाहो भी तो भी नहीं बोल सकती। तभी वो जो वहाँ पे मासी जी बैठी हुई थी बूढ़ी औरत, वो एकदम से बोलती अरे बेटा तुम लोग आपस में बात करो, मैं मैं थोड़ी अपने कमरे से होके आती हूँ। तो ये बोल के साइड में चली जाती है। और तभी जो नेहा है वो शिवानी की हाथ पकड़ के बोलती कि बोलो अब बोलो भी, कोई बात नहीं, तुम्हें तो पता है मेरे बारे में, फिर ये झूठ बोलने की क्या ज़रूरत है, बोलो। तभी शिवानी बोलती कि जो हाल तुम्हारा है वो हाल मेरा भी, अब क्या ही बोलूँ तुम्हें। जैसे ये बोलती तो नेहा घूर के मिश्का की तरफ देखते, इधर मिश्का को कुछ समझ नहीं आ रही थी, वो एकदम से बोल मनी मन बोलती कि यार ये क्या चक्कर है, इसने मुझे कहाँ पे ला के रख दी यार, और ये सब क्या पहलू में बात कर रही है, मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रही। इससे अच्छा तो मैं रूही के साथ चली जाती, पता नहीं कहाँ फंस गई यार। यार यार मुझे इतनी अजीब लग रही है।
तभी जो नेहा है वो एकदम से बोलती कि क्या खाओगी बोलो, क्या लेके आऊँ? तभी शिवानी बोलती कि नहीं यार, कुछ नहीं खाऊँगी, बस वो आ, मासी को देखने आई थी कि वो ठीक है कि नहीं, बस इसीलिए। तभी ना जो नेहा है वो हंसती है और बोलती कि झूठ तो बोलना सीख लो पहले, कितनी बार बोल रही हूँ कि मुझसे झूठ तुम नहीं बोल सकती, मैं तुम्हारी आँखें पढ़ सकती हूँ शिवानी, इतनी भी नहीं पता है क्या? तभी शिवानी चुप हो जाती है और मिश्का वो मतलब उसको इतनी अजीब लग रही थी तो नेहा एकदम से उस साइड से जाती है, जाके वो किचन साइड पे चली जाती है। तो मिश्का एकदम से जो पूछती है शिवानी से कि ये है कौन और तुम मुझे यहाँ पे क्यों लेके आई हो, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही है यार, और किस विषय में बात कर रहे हो तुम सब, मुझे वो तो बता दो यार, तुम यहाँ आई क्यों हो? तभी जो शिवानी है वो मिश्का की तरफ़ देखती है और बोलती कि पता है ये नेहा है और वो उनको मैं मौसी बुलाती हूँ। एक समय में हम दोनों यहाँ पे साथ में जो है वो डांस एक क्लास में जो है डांस करते थे। वो मेरी पार्टनर थी, डांस पार्टनर। हम बहुत अच्छे दोस्त थे, अच्छे नहीं बहुत अच्छे दोस्त थे। And she loves me lot. जैसे ये बोलती तो मिश्का उसे घूर के देखते बोलती व्हाट. तभी जो है शिवानी हंसती और बोलती कि हम्म she loves me a lot, वो मुझसे प्यार करती है बहुत पहले से, करीब तो पाँच छः साल हो चुके हैं, लेकिन उसने मुझे कभी प्यार करना छोड़ी नहीं है। पता है वो हर रोज़ मुझे, मेरी उससे बात नहीं होती है, लेकिन हफ्ते में एक दिन वो जो है संडे की शाम की छः बजे मुझे कॉल करती है, बड़ी तहज़ीब के साथ मुझसे बस आधे घंटे उसका वो सारी चीज़ पूछना होती है कि तुम कैसी हो, कैसे चल रही है, सब कुछ ठीक है ना, क्या कर रही हो, क्या नहीं कर रही हो, कोई आई है क्या तुम्हारी ज़िंदगी में, सब कुछ वो आधे घंटे उसका फिक्स टाइम होती है और आधे घंटे वो बात करने के बाद वो कॉल खुद से ही कट कर देती है। ये सिलसिला करीब चार साल से कंटिन्यूस है। मिश्का बस चुप रहती है और सुनती रहती है और शिवानी एकदम से बोलती है कि पता है जब मैंने तुम्हें देखी थी ना, तुम बहुत पसंद आई हो मुझे, वो तुम्हारी वो बातें, तुम्हारा वो देखने का तरीका, I just fall for you. तुमसे प्यार करने के बाद ना पता चली कि यार ये प्यार होती क्या है, और तब जाके मुझे एहसास हुई कि ये कितनी मोहब्बत करती है मुझे। तब जाके ये एहसास हुई, पहले नहीं हुई थी क्योंकि मुझे उसके लिए फीलिंग्स नहीं थी ना, उसका एक तरफा थी, मैंने कभी उसको समझा ही नहीं।
लेकिन पता है उसने कभी ना मुझे फोर्स नहीं किया। उसने कहा कि तुम प्यार नहीं करती हो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैं तुमसे प्यार करके खुश हूँ। ये मेरी खुशकिस्मत कुछ खुश किस नसीब है कि मैं तुमसे मोहब्बत कर पाई हूँ, मुझे मोहब्बत का आगाज़ हुई तो सही। कोई फ़र्क नहीं पड़ती कि मैं उसके साथ हूँ या नहीं हूँ, बस उसकी मोहब्बत हमेशा ज़िंदा रहेगी मेरे लिए। ये चीज़ ना वो बोली थी, तब मेरे दिमाग में ये सारी चीज़ समझ नहीं आई थी। लेकिन आज धीरे धीरे मैं उसकी हर एक बात की जो है मायने समझ पा रही हूँ बहुत अच्छी से। और अब जाके एहसास हुई कि यार ये कितनी प्यार करती है मुझसे। काश मैं उस वक्त अब जैसी सोचती, काश मैं उस वक्त अब जैसे प्यार के बारे में जानती हूँ उस बारे में जानती तो शायद उस वो जो तकलीफ़ वो सह रही है पाँच साल से वो वो कभी ना सहे। मिश्का तो शांत रहती है, वो कुछ नहीं बोलती और तभी नेहा वो कुछ पास्ता वगैरह लेके आती है और एकदम से ने, नेहा जो है शिवानी के सामने रखती है और बोलती है ये लो तुम्हारी फेवरेट पास्ता। और वो जो है मिश्का के सामने भी देती है, कॉफ़ी देती है और शिवानी के साथ जाके बैठ जाती है। तभी शिवानी हंसती है और बोलती है अच्छा आज भी याद है? तभी बोलती कि बेशक याद है, सब कुछ याद है। आज भी याद है कि तुम्हें सुबह उठ के ब्रश करने के बाद तुम्हें ब्लैक टी पीने की आदत है विदाउट शुगर। आज भी याद है कि दोपहर पे लंच करने के बाद तुम्हें चॉकलेट खाने की याद है। आज भी याद है शाम को मतलब डिनर करने के बाद जब तुम सोने जाओगी तब तुम वो जो होते हैं ना इलायची की दाना वो अपनी मुँह में लेती हो। आज भी याद है तुम्हें ज़्यादा ठंडा पसंद नहीं है एक हद तक। आज भी याद है कि तुम जब भी डिस्टर्ब होती हो तब भी तुम ड्रिंक गटक लेती हो। जो मिश्का है वो चुप रहती है और शिवानी हंसती है और बोलती कि इतना सब कुछ आज भी। तो ये बोलती कि हाँ रहनी भी चाहिए। वेल तुम करती क्या हो? वो मिश्का की तरफ देख के बोलती कि तो मिश्का बोलती कि बिजनेस बिजनेस संभाल दियो। तो ये बोलती कि अच्छा तुम बिजनेस वाली से क्यों? तुम्हें तो लग रही, तुम्हें तो लगती थी कि जो लोग बिजनेस करते हैं वो बहुत एटीट्यूड वाले होते हैं, बहुत व्यस्त रहने वाले। तभी जो है शिवानी हंसती है और बोलती कि क्या ही करे। तो ये वहाँ पे थोड़ी बहुत वो बातें वगैरह होती है। होने के बाद जो शिव, शिवानी हो एकदम से उठती है और बोलती है कि अच्छा ठीक है आज मैं चलूँ, बाद में मिलते हैं। तभी जो नेहा है वो हंसती है और बोलती कि पता नहीं तुम आओ कि नहीं आओ, पर शुक्रिया मुझसे मिलने आने के लिए।
खुश हूँ मैं, इतनी खुशी देने के लिए मेहरबान। ऐसे जैसे बोलती है, उठती है, जो शिवानी है वो हक करती है। जो नेहा है वो थोड़ी सी शिवानी को घूर के देखती है, क्योंकि आज शिवानी थोड़ी अलग अलग सी लग रही है। इस तरह से बर्ताव शायद शिवानी ने जो है नेहा के साथ कभी नहीं की थी। तो नेहा ने, नेहा जो है उसे हक करते हुए एकदम से उसके जो है फॉरहेड पे सहलाने लगता है और बोलती कि क्या हुआ है, तुम ठीक हो ना? हुँ? मुझे ऐसा क्यों लग रही है कि कुछ हुआ है, तुम उस चीज़ को झेल नहीं पा रही हो, क्या हुआ? जो शिवानी है वो कुछ नहीं बोलती और बोलती कि कुछ नहीं, ज़रूर मुलाकात होगी फिर। तभी वो बोलती कि अच्छा ज़रूर मुलाकात होगी, अगर तुम बोल रही हो तो ज़रूर होगी। तभी ना एकदम से जैसे ही वो पीछे पलटेगी तभी एकदम से शिवानी नेहा के हाथ पकड़ते और सुनो, तो शिवानी जो नेहा है वो बोलती कि हाँ बोलो। तभी ना शिवानी उसकी हाथ को पकड़ते हुए अपने फॉरहेड पे साथ लगाती है और उसी हाथ में वो एकदम से किस करती है। मिश्का को कोई फ़र्क तो पड़ती नहीं, वो बस खड़ी रहती है वहाँ पे और ये नज़ारा देखती है। और इधर नेहा बहुत शॉक्ड हो जाती है, वो एकदम से मिश्का की तरफ एक बार देखती है और शिवानी की तरफ एक बार देखती है। उसको कुछ समझ नहीं आ रही थी कि अचानक इसने किया क्या है। तभी शिवानी बोलती कि इतनी शिद्दत से मुझे मोहब्बत करने के लिए मैं तुम्हारी आभारी हूँ। अब जाके एहसास हुई कि तुम्हारी जो मोहब्बत है ना वो वो अलग है, नायाब है। शायद तुम जैसी मोहब्बत मुझसे कोई ना कर सके, कभी कोई ना कर सके। मैंने पहले ही तुम्हें ठुकरा दी थी, ठुकराया नहीं पर I swear मुझे उस वक्त ये चीज़ कुछ का मतलब मैं समझी ही नहीं थी कि प्यार क्या होती है, प्यार की वो फीलिंग्स क्या होती है। अब जब मैं किसी से प्यार करती हूँ और वो इंसान किसी और को, तो यही चीज़ जाके समझ आई कि मोहब्बत होती क्या। और मिश्का ये बात सुन के वो बोलती कि ये क्या बोल रही है, मैं किसी और को प्यार करती हूँ, पागल हो गई है क्या? वो मन ही मन बोलती है, वो सामने कुछ नहीं बोलती। तभी एकदम से नेहा उसे हक कर लेती है और बोलती है कोई बात नहीं, इट्स ओके, एक तरफा प्यार में भी बहुत ताकत होती है, करके तो देखो ये सुकून वाली चीज़। तभी शिवानी बोलती कि अगर मौका मिले तो क्या तुम मेरे साथ फिर से मुझे एक मौका देना चाहोगी? मैं अपनी गलतियों को सुधारना चाहती हूँ, मैं तुम्हें खोना नहीं चाहती। जो मुझे इतना बेशुमार मोहब्बत करती है, मैं उस इंसान को कभी खोना नहीं चाहूँगी। I swear मैं कभी अपनी गलतियों को दोहराऊँ, मैं कभी जानबूझ के तुम्हें हर्ट नहीं करूँगी। तभी नेहा थोड़ी पीछे हो जाती है और वो मिश्का की तरफ देखती है और बोलती कि, कि शिवानी तो तुम क्या बोल रही हो? मतलब तुम इसको लेके आई हो मुझ, मुझसे मिलवाने और अभी तभी शिवानी बोलती कि नहीं, मैं इसको कुछ चीज़ें समझाने लाई हूँ। मैं बहुत पहले समझ गई इसकी चीज़ें, पर इसको समझना बाकी है, बस वही समझाने लाई हूँ। लेकिन तुम बताओ, क्या तुम मुझे एक्सेप्ट करोगी? प्लीज़। तभी नेहा एकदम से उसे हक कर लेती है और नेहा बहुत प्यार करती थी शिवानी से। वो एकदम से बोलती कि पागल हो क्या? I always love you always मैं आखिर तक तुम्हारी इंतज़ार करती, आखिर तक। लेकिन मुझे नहीं पता थी कि भगवान मुझ पर इतनी मेहरबान कर लेगी और इतनी जल्दी करेगी। I just love you as always I do जैसे बोलते वो हक करती है। इधर मिश्का वहाँ पे खड़ी रहती है और तभी शिवानी पीछे होते बोलती है कि ठीक है, आज मैं चलती हूँ, दोबारा मिलूँगी। तभी बोलती कि नहीं, तुम्हें आने की कोई ज़रूरत नहीं, इस बार नेहा खुद तुम्हारे पास आ जाएगी, डोंट वरी. तो शिवानी हंसती है और वहाँ से वो नेहा को बाय बोल के चली जाती है। जैसे ये लोग बाहर की तरफ़ आते हैं, कार में बैठते हैं, मिश्का कार स्टार्ट करती है। तभी एकदम से थोड़ी देर आगे जाने के बाद एक एक सुनसान रोड में जो शिवानी है वो बोलती है कि स्टॉप द कार. तभी मिश्का घूर के देखता बोलती है कि क्यों? तभी वो बोलती है कि स्टॉप द कार मिश्का। तभी वो कार एकदम से स्टॉप कर देती है। तभी शिवानी बोलती है कि हम्म बताओ, पूछो तुम जो पूछना चाहती हो। तभी मिश्का बोलती कि नहीं तो मैं कुछ पूछना नहीं चाहती, हाँ बस इतनी सी बात कि तुमने कहा कि मैं किसी और से प्यार करती हूँ, ये चीज़ मुझे समझ नहीं आई, और तुम उससे प्यार करती हो, मतलब ये ना थोड़ी सी कंफ्यूज वाली चीज़ हो गई, और तुम उससे मतलब मुझे दोस्त बोल के इंट्रोड्यूस कराई। तभी वो बोलती कि अच्छा कोई फ़र्क पड़ी तुम्हें? हम्म, मैंने उसको बोला कि मुझे एक चांस देने के लिए, इसका मतलब समझती हो ना तुम? तभी मिश्का बोलती कि हाँ शायद तुम उसके साथ पेयर अप होना चाहती हो, मतलब एज ए कपल या एज ए पार्टनर। तभी शिवानी बोलती कि हाँ यू आर वेरी इंटेलिजेंट, लेकिन ये एक बात बताओ कि तुम्हें कुछ फ़र्क पड़ा? तभी मिश्का बोलती है यार इसमें फ़र्क क्या पड़ने की बात है यार, देखो तुमने जैसा कहा और उसकी बातों से जो मैं समझी वो बहुत प्यार करती है तुमको, ठीक है, ये इतनी तो समझ आई मुझे। और कहते हैं कि जो इंसान हमें सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं ना, हमें उसके साथ होनी चाहिए, क्योंकि सिर्फ वही इंसान हमारी कदर कर सकती है। तो अगर तुम्हें ऐसा लगता है तो तुम <clears throat> अगर उसके साथ जुड़ते हो तो मुझे क्या प्रॉब्लम होगी। तभी ना शिवानी एकदम से हंसती है और बोलती है ओह गॉड मिश्का, तुम्हें इसीलिए फ़र्क नहीं पड़ रही है क्योंकि तुम्हारे दिल में एक्चुअली में मेरे लिए कोई फीलिंग्स है ही नहीं, तुम बस अट्रैक्ट हुई थी मेरे लिए।
सिर्फ़ अट्रैक्शन थी मेरे लिए। तुम कभी मुझसे प्यार की ही नहीं। तभी तो तुम हमेशा बोलती हो कि आई लाइक यू जब भी मैं तुम्हें आई लव यू बोलती थी, उसका जवाब तुम सिर्फ़ आई लाइक यू से देती थी। और मैं कम वक्त पता नहीं कैसे यार एक नज़र में तुम्हें प्यार कर बैठी। लेकिन ये सही थी। जब खुद प्यार की तभी दूसरों की प्यार को समझ पाई, वरना नहीं समझती थी कभी। तुम्हें पता है, नेहा ने बहुत कुछ किया है मेरे लिए। बहुत कुछ। बिना कोई मतलब के, बिना कोई चाहत के। उसको पता थी कि बदले में मैं कभी उसको कुछ नहीं दे सकती, कुछ नहीं बल, बल्कि प्यार भी नहीं, वो इज़्ज़त भी नहीं। लेकिन वो फिर भी करती गई मेरे लिए बहुत कुछ। मैं तुम्हें बता भी नहीं सकती कि उसने क्या क्या किया है। <coughs> जैसे तुम्हारे साथ जब तुम्हें देख के तुमसे प्यार हो गई ना, तभी जब मैं डिस्टर्ब थी तुम्हें और आहाना को लेके, कुछ चीज़ें एकदम से नेहा की बात आई और एक दिन जब नेहा संडे को मुझे कॉल की, वो जो मुझे समझा रही थी ना कुछ चीज़ें, वो शायद समझ गई थी मेरी बातें। वो इनडायरेक्टली कुछ चीज़ें समझाई मुझे तुम्हारे बारे में। मैंने बस ये ये बोली थी कि एक लड़की है, मैं पसंद करती हूँ। उस लड़की के साथ ये ये हुआ, मैं उसके करीब जाने की कोशिश करूँ तो वो सारी चीज़ मैं उसके साथ शेयर की। और पहली बार पता है, पाँच साल में वो पहली बार थी कि आधे घंटे से ज़्यादा दो घंटे बात हुई उससे मेरी। और उस दो घंटे में नेहा ने सिर्फ़ मुझे समझाई है एक बच्चों की तरह। जैसे कि एक माँ होते हैं ना, जब बच्चे रोते हैं, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन होते हैं, वो चीज़ माँ जो अपने सीने के साथ लगा के वो चीज़ समझा रही थी, नेहा ने मुझे उस तरीके से समझाया। उस तरीके से तब जाके मैं समझी कि नहीं, मैं गलत हूँ, तुम्हारे साथ कुछ चीज़ें गलत कर रही हूँ। तब मैं समझी। और तब जाके नेहा की दर्द को मुझे समझ आई कि लास्ट में वो रोते रोते बता रही थी मुझे वो सारी चीज़ें। शायद उसको थोड़ी सी हिंट लग गई थी कि मुझे प्यार हो गई है किसी और से, लेकिन वो समझाना बंद नहीं की। मिश्का बस एक टक सुन रही थी। तभी शिवानी एकदम से बोली, एक बात बताओ, कभी तुमने ये ची, इस चीज़ पे गौर की तुम लक्ष्य से इतना चिढ़ती क्यों हो? हुँ? क्यों नहीं बनती उससे? पिछले कुछ दिनों से जब से आना गई है क्यों नहीं बनती है? तभी मिश्का बोलती अरे वो यार वो ना बहुत रूडली बिहेव करते है करता है यार, इसलिए नहीं बनते। तभी शिवानी हँसते बोलती कि नहीं, बात ये नहीं है, बात ये है कि तुम्हें पता चल गई थी कि वो आहाना को प्रपोज कर चुका है, इसीलिए तुम चिट्टी थी क्योंकि तुम्हें वो पसंद नहीं है, क्योंकि वो आहाना के करीब जाना चाहता था। ये पसंद नहीं, तुम इस चीज़ को मानो या ना मानो, मिश्का तुम्हारी आँखें झूठ नहीं बोलती।
मिश्का एकदम चुप हो जाती है। तभी शिवानी बोलती कि खुद से झूठ बोलोगी या मुझसे झूठ बोलोगी, लेकिन आँखों को कभी वो प्रूफ की ज़रूरत नहीं पड़ती ना। मैं तुम्हारी आँखों में वो चीज़ देख सकती हूँ। और पता है, खुद से एक बार पूछ लो ना, <clears throat> जो कंफर्ट जो कंफर्ट तुम फील करती हो ना आना के साथ, क्या तुम कभी किसी के साथ किए हो? खुद से एक बार सवाल करके देखो, वो लड़की, तुम लकीस्ट हो कि वो लड़की तुम्हें इतनी मोहब्बत करती है, पता है अपनी मोहब्बत को लेके उसी के डेट पे जाना आम बात नहीं है। कभी सोची हो वो लड़की अपनी दोस्ती के चक्कर में अपनी मोहब्बत को कुर्बान कर दी। वो लड़की नसीब की बात है मिश्का कि वो तुम्हें मोहब्बत करती है। कभी सोची हो उसके बारे में? एक बार खुद से सवाल करके देखो, देखो खुद को सवाल करके। जब भी तुम हाना के साथ होती हो तुम अलग सी होती हो, तुम्हारी अंदाज़ बदल जाते हैं, तुम्हारी बात करने की तरीक़ा बदल जाते हैं, तुम अंदर से खुश होती हो। सोचो इस बारे में। ये बोल के शिवानी कार से उतर जाती है और बोलती है कि हम दोस्त ही अच्छे हैं और I am sorry मैंने तुम्हें बहुत ज़्यादा पैम्पर किया है, I am extremely sorry, लेकिन हाँ अब बहुत अच्छी दोस्त बन के दिखाऊंगी, लेकिन आना जैसी नहीं बन पाओगी, बट दोस्त तो बन ही सकती हूँ। बेस्ट ऑफ लक, और हो सके तो अपनी मन की बात सुनो। सी you soon. ये बोल के वो उधर से एक कैब रुकाती है और वहाँ से चुपचाप चली जाती है। मिश्का बस वहीं पे वो बस गाड़ी में बैठी हुई वो सोचती रहती है और तभी उसके फ़ोन पे एकदम से कॉल आती है रूही की, और रूही एकदम से बोलती है यार कहाँ रह गई है, ढाई घंटे हो गई है, यहाँ पे शूट ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाली है, तू है कहाँ? तभी मिश्का बोलती है हाँ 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 मैं मैं आ रही हूँ यार, मैं इस रूट पे हूँ, आ रही हूँ। तो ये बोल के वो फ़ोन रखती है और <clears throat> एकदम से वो गाड़ी स्टार्ट करती है और स्टार्ट करके वही जगह पे पहुंचती है। पहुंचने के बाद वो जाती है, वो जाके उसकी नज़र सीधा जो है वो आहाना पे पड़ती है। आहाना को तो वो रात वाली सीन नज़र आई थी, तो जैसे ही वो देखती है ना वो तुरंत अपनी नज़रों को चुरा लेती है। नज़रें को चुरा के इधर उधर देखने लगती है। तो मिश्का आती है और बोलती कि हो गई सबका। तभी रूही बोलती कि हाँ हो तो गई है, अब चले घर, ऑफिस नहीं जानी है, यहाँ पे बहुत लेट हो गई यार। तो ये बोल के वहाँ से वो सबको लेके घर की तरफ जाते हैं।
जो रूही ड्राइव कर रही थी और जो पूजा है उसके साथ बैठी हुई थी। रूही एक हाथ से पूजा के हाथ को पकड़ी हुई थी कस के। पीछे जो आहाना बैठी थी, आहाना के साथ में मिश्का। आहाना अपनी सर झुकाए बैठी हुई थी और मिश्का वो एक टक आहाना की तरफ़ देख रही थी। मिश्का खुद ही से अंदर से अंदर वो मनी मन बात कर रही थी, खुद से लड़ रही थी, वो सारी चीज़ों को समझने की कोशिश कर रही थी, लेकिन एकदम से सब चीज़ ऐसे आना, वो चीज़ मानने में थोड़ा सा तो वो समय लगेगी ना। वो खुद से लड़ रही थी, क्या शिवानी ने जो कही वो सच है? क्या सच में जो आहाना के साथ वो जिस तरह से बिहेव करती है, जिस तरह से वो खुल के जीती है, वो किसी और के साथ वो नहीं होती? क्या शिवानी की बात सच है? ये सारी चीज़ वो सोचती रहती है पूरी रास्ते तक। ये लोग घर पहुँचते हैं, घर पहुँच के फ्रेश वगैरह होते हैं, सब अपने अपने कमरे में जाके आते हैं, आके थोड़ी बहुत बातें वगैरह करके डिनर का वक्त हो चुके थे तो डिनर वगैरह करते हैं। डिनर करने के बाद एकदम से जो पूजा की मॉम है वो आज थोड़ी उनकी मतलब अलग ही थी। वो एकदम से रूही को बोलती कि रूही मतलब वो हम इंडिया वापस कब जा पाएँगे? तभी रूही घूर के देखता बोलती कि आंटी आ, अभी तो फ़िलहाल नहीं, पर अचानक इंडिया जाने की बात। तभी वो बोलती कि नहीं बेटा, हम एब्रोड में कब तक रहेंगे, मतलब मैं अकेले जाने की बात नहीं कर रही हूँ, मैं पूजा को लेके जाने की बात कर रही हूँ। तभी एकदम से रूही खड़ी हो जाती है और बोलती कि आ, आ, आंटी आ, मतलब अभी तो वो, वो मतलब वो बाकी है ना, फिनाले बाकी है शो का, तो फिनाले ख़त्म होगी, फिर यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं वो ख़त्म होगी, फिर जाके आप लोग इंडिया जा सकते हैं, मतलब और अभी इंडिया जाने की। तभी वो बोलती कि नहीं बेटा, देश में, अपनी देश में जो सुकून मिलती है ना वो और देश में कहा, बस इसीलिए बोल रही थी। तो रूही बोलती कि नहीं वो एक्चुअली इनका ये शो ख़त्म हो जाए, उसके बाद कुछ प्रोसीड्योर है और उसके बाद जा सकती है। तभी वो बोलती कि ठीक है ठीक है बेटा, तुम जाके सो जाओ, आराम करो। ये बोल के वो चली जाती। इधर पूजा एकदम से रूही की तरफ दिखता बोलती कि ये मम्मी ने अचानक इंडिया जाने की बात क्यों कही? तभी रूही बोलती कि मुझे खुद शौक लगी है, क्यों बोली मुझे पता नहीं है। तो ये दो, ये लोग थोड़ी बहुत बात करती है और ये लोग बात करते करते कमरे में चली जाती है। आहाना अपने कमरे में जाती है, अपनी मॉम से बात करी थी। मिश्का को नींद नहीं आ रही थी। मिश्का घर के बाहर गार्डन एरिया में जाकर वो बेंच पे बैठ जाती है और सोचने लगती है शिवानी की हर वो एक बात है, और वो अपनी आँखों को बंद करती है और आँखों को बंद करके शुरू से जिस वक्त वो आहाना से पहली बार मिली थी वो सारी चीज़ वो फ्लैशबैक पे जाते है और एक एक चीज़ वो अपनी ध्यान में से वो देखने लगती है।
हर एक चीज़, कई कई चीज़ वो देख के फ्लैशबैक पे उसकी फेस पे स्माइल आ जाती है। वो सुनहरी पल थी जो आहाना के साथ ये लोग मस्ती मजाक में कर रहे थे, वो सारी चीज़ वो देखती है। करीब दो घंटे तक वो बाहर ही रहती है और उधर रूही और पूजा ये लोग कमरे में जाते हैं। कमरे में जाके जो है ये लोग सो जाते हैं। पूजा बहुत थक गई थी। करीब देर रात तक आहाना, सॉरी जो मिश्का है वो अंदर रहती है, बाहर मतलब बाहर रहती है और बाहर जैसे रहती है, इधर जो आहाना है उसको एकदम से नींद जो है टूटती है, उसका नींद जैसे ही टूटती है वो साइड में देखती है, जो पानी की बॉटल है उसके देखती है तो वो पानी पीती है। पानी पीते पीते वो एकदम से विंडो की साइड पे आती है, वहाँ पे खड़ी हो जाती है। हल्की हल्की सी हवा की झोंके को महसूस कर रही थी, थोड़ी सी ठंडा भी लग रही थी, तो एकदम से वो दुपट्टों को अपनी ओर प्रॉपर तरीके से ओढ़ती है और वो देखते देखते एकदम से उसकी नज़र नीचे की तरफ जाती है। तो देखती है मिश्का बेंच पे बैठी हुई थी। जैसी ये देखती है उसे थोड़ी सी अजीब लगती है, वो जाती है एकदम से नीचे, वो जाके बाहर जाती है और एकदम से मिश्का के सामने खड़ी हो जाती है और बोलती है आप यहाँ क्या कर रही हो इतनी रात को। मिश्का जैसी ही शिव आहाना की बात सुनती है वो एकदम से आंखें खोलती है और आहाना को देखते है और बोलती है नहीं कुछ नहीं, बस ऐसे ही वो नींद नहीं आ रही थी तो ऐसे बैठ गई यहाँ पे। तभी वो बोलती कि पर इतनी ठंड में बाहर बैठने की क्या ज़रूरत है, आप अंदर चलो, अंदर जाके सो जाओ। तभी वो बोलती कि नहीं ना, मैं ठीक हूँ यहाँ पर। तभी आहाना उसके साथ में जाके बैठती है और बोलती कि क्या हुआ, कुछ सोच रही हो आप, कुछ परेशान हो, शिवानी के साथ सब कुछ ठीक है ना? देखो एक बात है, शिवानी ना बहुत अच्छी है, उसको समझने की कोशिश तो करो। देखो हम जो प्यार करते हैं ना, अब प्यार करने के बाद जब किसी से प्यार करती है तो एक्सपेक्टेशन भी आ जाती है कि आपका पार्टनर आपको उतना वक्त दे, आपको समझे, ये वो। तो वो ना शिवानी के लिए बहुत सारी चीज़ें बोल रही थी। तभी मिश्का उसके तरफ देखते है, बोलती कि अच्छा तो तुम भी तो मुझसे प्यार करती हो, पर तुमने तो कभी ये चीज़ मांगी नहीं मुझसे। जैसे ही ये बोलती है आहाना एकदम से घूर के देखती है जो मिश्का को और बोलती कि वो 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 ये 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 मतलब वो। तभी मिश्का बोलती कि क्या मतलब वो, हम्म करती हो ना, बोलो करती हो ना, लेकिन तुम्हारी प्यार में कोई वो मतलब या फिर वो जो होते हैं ना, चाहिए होती है एक चीज़, एक्सपेक्टेशन कई हज़ार होते हैं, लेकिन मैंने तो कभी नहीं देखी, तुमने कुछ चीज़ें मांगी ही नहीं मुझसे। हाँ, और तुम मुझसे प्यार करती हो और मेरी जो गर्लफ्रेंड है उसके लिए बोल रही हो कि उसको टाइम दूँ, उसको ये दूँ, हम्म तुम्हें तकलीफ़ नहीं होती क्या?
तभी आहाना बोलती कि नहीं, मुझे पता है कि मेरी दायरा कितनी तक है, मैं अपनी दायरे से कभी बाहर नहीं होंगी, मुझे मेरी दोस्ती बहुत प्यारी है। जैसे ये बोलती तो मिश्का एकदम से आहाना की हाथ पकड़ लेती है और बोलती कि पता है तुम बहुत अच्छी हो। तभी जो है वो आहाना बोलती है अच्छा ठीक ठीक है, अब अब चलो भी, मतलब इतनी ठंड में अच्छी नहीं लग रही है, उठो ना। तभी वो बोलती कि नहीं एक एक रिक्वेस्ट करूँ। तभी आहाना बोलती कि क्या? तो एकदम से बोलती कि क्या मैं तुम्हारी मतलब लैप पे सर रख के थोड़ी देर मतलब यहाँ पे ही सो सकती हूँ प्लीज़। आहाना को थोड़ी सी वो अजीब तो लगती है लेकिन वो मना नहीं करती, बोलती कि अच्छा ठीक है, क्योंकि उसको लगती है मिश्का शायद डिस्टर्ब है किसी चीज़ से। तो मिश्का भी बेफिक्र होके उसकी लैप पे अपनी सर रखती है और बेंच पे ही वो लेट जाती है। जो आहाना है उसकी सर को सहलाने लगती है और दोनों को ना जाने, दोनों को ही पता नहीं होती कि दोनों ही ऐसे ही बाहर सो जाते हैं। अगली मॉर्निंग होती है, मॉर्निंग होके जो पूजा रूही है ये लोग उठते हैं, फ्रेश वगैरह होके आती है नीचे। जो रूही है उसको मिश्का से बात करनी थी, वो कमरे में जाती है तो कमरे में मिश्का थी ही नहीं। तो वो आती है और वो बोलती है कि मिश्का कहाँ है? तो ग्रैनी बोलती है कि पता नहीं। तो पूजा भी एकदम से बोलती है कि देखो आहाना के कमरे में। तो रूही जाती है आहाना के कमरे में, वो आहाना भी नहीं थी। तो वो बोलती है अरे यार ये भी नहीं है, ये दोनों है कहाँ? तभी पूजा बोलती है कि मुझे क्या पता। तो ये दोनों को ढूँढने लगते हैं, ढूंढते ढूंढते रूही एकदम से बाहर की तरफ आती है और जैसे आती तो ये नज़ारा देख के वो एकदम से हंसती है। तो पूजा भी ढूंढते ढूंढते आती है और बोलती है कि आपको ढूँढने भेजी थी या आपकी हंसी देख के, क्या मतलब क्यों हंस रही हो? तभी रूही एकदम से पूजा की हाथ पकड़ते अपनी तरफ खींचते और बोलती कि देखो कितनी प्यार से सो रही है ये दोनों, हाय तुम तो भाई क्या बोले, तुम इतनी व्यस्त रहती हो ना कि मुझे इतनी प्यार करती नहीं हो। तभी पूजा एकदम से रूही के शोल्डर पे मारती है, बोलती है कि ये कुछ ज़्यादा नहीं हो रही है, हाँ वो लोग दोस्त है, ऐसे मत देखो आप। तभी रूही बोलती कि नहीं पता नहीं पर अजीब सी लग रही है, इतनी प्यार से सो रही है, रुको एक पिक ले लेते हैं। तभी वो एक एक पिक ले लेती है और जैसे ही पिक क्लिक होती है ना तो एकदम से आहाना की नींद टूटती है। और जैसे टूटती है वो सामने देखती है रूही और पूजा को, तो एकदम से वो बोलती है आ, आ, अरे तुम दोनों। तो मिश्का भी उठती है, मिश्का उठ के देखती है कि सामने दो इंसान खड़े हैं और बड़ी नौठी नज़रों से उनको देख रही है। तो मिश्का बोलती है लो आ, अब ये शुरू हो जाएगी यार, यार आहाना थोड़ी देर पहले उठा ली थी। तभी आहाना बोलती है मैं भी अभी उठी हूँ, मैं कैसे उठाती।
तो बोलती कि लो, अब अब मतलब ये छेड़ेगी, अब छेड़ना शुरू हो जाओ और क्या। तभी ये आती है पूजा और आके बोलती है, हाय हाय, इतनी प्यार से नींद ले रही थी तुम दोनों। ये देखो कहीं नेक वेक वगैरह में तो पेन नहीं हो रही है ना। तभी एकदम से जो आना बोलती कि नहीं, कुछ नहीं हुआ, वो हम बस ऐसे ही टहलने आए थे तो यहाँ पे बैठे थे, पता नहीं कब नींद हो गई है। बोलती कि हाँ हाँ कब नींद आ गई तुम्हारी लैप में ऐसे साइड हक करके, हाय हाय। तभी आना बोलती कि यार ऐसे ऐसे इस विषय में मत छेड़ प्लीज़। तो पूजा चुप हो जाती। तो मिश्का भी उठती है और बोलती कि यार तुम दोनों का कोई होती नहीं है। तो ऐसे ही ना करीब सब कुछ नॉर्मल हिसाब के चलती है। और शिवानी जो है वो मिश्का को ज़्यादा और उस वे में परेशान नहीं करती, जैसे कि उसने कहा थी कि वो दोस्त ही रहेगी तो दोस्त की तरह ही उससे बर्ताव करती है। ऐसे ही करीब तीन दिन तक सेम रूटीन चलती है। पूजा जम के अपनी प्रैक्टिस पे वो पूरी जान लगा देती है और एक दिन बाद ही फिनाले थी परफॉर्मेंस। तो सब कुछ सब कुछ जो है प्रॉपर तरीके से वो हो रहे थे। उस दिन शाम को ये लोग घर आते हैं। घर आने के बाद रूही थोड़ी सी वो नर्वस थी पूजा के लिए, क्योंकि पूजा बहुत ज़्यादा नर्वस थी क्योंकि अब फाइनल है कल, तो इसकी तैयारी सब कुछ वो करती है। पूजा को बहुत हौसला दी जाती है। ऐसे ही वो रात हो जाती है। जिस दिन फिनाले थी उस दिन रूही ऑफिस नहीं जाती है, वो सिर्फ पूजा के साथ थी। पूजा की मॉम, बहन सब कुछ वहाँ पे वो स्टेज के बाहर थे। पूजा प्रैक्टिस वगैरह करके परफॉर्मेंस के लिए रेडी हो रही थी और आज का वो ड्रेसअप ना बहुत ही बढ़िया थी। आज की ड्रेसअप पहली वो उसकी दो परफॉर्मेंस थी, वो जो है पहले सिंगल करेगी फिर डुअल अपने कोरियोग्राफर के साथ, ऐसे ही सारी चीज़ होती है। तो आज यही तक जानेंगे अगले एपिसोड में कि परफॉर्मेंस में क्या होती है। तब तक अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, ढेर सारा प्यार बांटिए, खुश रहो, खुशियाँ बांटो। Love you all guys, see you soon, खुदा हाफिज़, tata, bye bye, see you soon.